हेलो बच्चों, क्या आपने कभी साइकिल को सड़क पर चलते हुए देखा है? चालक जब रोकना चाहता है तो ब्रेक लगा देता है। इस प्रकार चक्र धीरे धीरे धीमा होता जाता है और अंत में रुक जाता है। क्या आप जानते हैं कि इसके लिए कौन सी ताकतें जिम्मेदार है? मैं बिंदु हूँ। आज हम कारण का पता लगाने जा रहे हैं और कक्षा आठ से भौतिक विज्ञान का घर्षण अध्याय भी सीखेंगे। सीखने के लिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स। घर्षण की परिभाषा, घर्षण के प्रकार, घर्षण का उदाहरण, घर्षण को प्रभावित करने वाले कारक, घर्षण के बढ़ते और घटते कारक, घर्षण के लाभ, घर्षण के नुकसान। अब कीवर्ड्स। टकराव, स्थैतिक घर्षण, सर्पी घर्षण, स्नेहक, बॉल बेयरिंग, खींचना, द्रव घर्षण। ये घर्षण का माइंड मैप है। हम बिना गिरे सड़क पर चलते हैं, लेकिन जब हम गीली सतहों पर चलते हैं तो गिर जाते हैं।
आइए जानें इसके कारण। हम सड़क पर सुरक्षित रूप से चल सकते हैं पैरों और सड़क के बीच के घर्षण के कारण, लेकिन जब हम गीली सतह पर चलते हैं तब फ्रिक्शन कम होता है। घर्षण बल यानी घर्षण उत्पन्न होता है। जब दो या उससे अधिक जीव साथ में जुड़कर चलते हैं या एक दूसरे की सापेक्ष गति से चलते हैं तो वास्तव में ये किसी अन्य शरीर की सतह पर शरीर के आंदोलन के लिए प्रतिरोध है, जो कि ये हमेशा गतिमान जीव के विपरीत दिशा में कार्य करता है। ये बल निकायों की सतहों की ज्योमेट्रिकल असमानता के कारण उत्पन्न होता है, जो सापेक्ष गति में होते हैं। घर्षण निम्नलिखित प्रभाव पैदा कर सकते हैं। घर्षण गति का विरोध करता है। ये संपर्क में आने वाली सतहों में टूट-फूट का कारण बनता है। ये गर्मी पैदा करता है। घर्षण के प्रकार। घर्षण को दो बुनियादी प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है: स्टैटिक घर्षण, दूसरा काइनेटिक घर्षण। स्टैटिक घर्षण शरीर द्वारा अनुभव किए गए घर्षण जो आराम से होते हैं उसे स्थिर घर्षण या स्टैटिक घर्षण कहा जाता है। उदाहरण के लिए, सभी वस्तुओं को दृढ़ता से पृथ्वी पर आराम करने के लिए रखा गया है। काइनेटिक घर्षण पिंडों या शरीर की गति के दौरान मौजूद घर्षण को गतिज घर्षण कहा जाता है, यानी काइनेटिक घर्षण। काइनेटिक घर्षण को आगे फिसलने वाले घर्षण और रोलिंग घर्षण में वर्गीकृत किया जा सकता है। जब एक सरफेस दूसरे सरफेस पर फिसलता है तो संपर्क में सतहों के बीच कार्य करने वाले घर्षण को स्लाइडिंग घर्षण कहा जाता है। जब कोई सरफेस किसी अन्य सतह पर लुढ़कता है तो संपर्क में आने वाली सतहों के बीच होने वाले घर्षण को रोलिंग घर्षण कहते हैं। रोलिंग घर्षण ये फिसलने वाले यानी स्लाइडिंग घर्षण से कम होता है, इसलिए वाहनों, ट्रॉली, सूटकेस आदि में पहिए दिए गए हैं। घर्षण को प्रभावित करने वाले कुछ कारक नीचे दिए गए हैं। सतह की प्रकृति। किसी खुरदरी सतह पर किसी वस्तु को हिलाना कठिन होगा, लेकिन चिकनी सतह पर हम उसे आसानी से चला सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि घर्षण सतहों के बीच भिन्न होता है। शरीर का वजन। अपने कैरियर पर बिना किसी भार के अपनी साइकिल को पेडल करना आसान है। प्रत्येक वाहक पर रखे गए भार के साथ इसे स्थानांतरित करना मुश्किल होता है, क्योंकि वाहक पर भार टायर की सतह और सड़क के बीच घर्षण को बढ़ाता है। संपर्क का क्षेत्र। किसी दिए गए वजन के लिए घर्षण सीधे दो सतहों के बीच संपर्क के क्षेत्र से संबंधित होता है। यदि संपर्क का क्षेत्रफल अधिक है तो घर्षण भी अधिक होगा। रोड रोलर का आधार चौड़ा होता है, इसलिए ये सड़क पर अधिक घर्षण प्रदान करता है।
लेकिन एक साइकिल में सबसे कम घर्षण होता है क्योंकि सड़क की सतह के साथ टायर का संपर्क क्षेत्र कम होता है। बढ़ता और घटता घर्षण। संपर्क का क्षेत्र। संपर्क में आने वाली सतहों का क्षेत्रफल बढ़ाकर घर्षण को बढ़ाया जा सकता है। उदाहरण के लिए, एक साइकिल में ब्रेक शूज को एडजस्ट करना पड़ता है, वे व्हील की रिम के करीब हो, ताकि घर्षण बढ़ाने के लिए ल्यूब्रिकेंट्स का इस्तेमाल। वो पदार्थ जो घर्षण बल को कम करता है उसे ल्यूब्रिकेंट्स कहा जाता है। उदाहरण, ग्रीस, नारियल का तेल, सीसा, अरंडी का तेल वगैरह। ल्यूब्रिकेंट शरीर और संपर्क के बीच अनियमित सतहों के अंतराल को भरते हैं। ये एक चिकनी परत प्रदान करता है जिससे उनकी खुरदरी सतहों के बीच सीधा संपर्क नहीं होता। बॉल बेयरिंग का उपयोग करना। क्योंकि रोलिंग घर्षण स्लाइडिंग घर्षण से छोटा होता है, स्लाइडिंग को बॉल बेयरिंग के उपयोग से रोलिंग द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है। उसी कारण से साइकिल हब के असर में लीड शॉट्स का उपयोग किया जाता है। घर्षण के लाभ। हमारे दैनिक क्रियाकलापों के लिए घर्षण आवश्यक है। ये हमारे दैनिक जीवन की अधिकांश स्थितियों में वांछनीय है। घर्षण के कारण हम वस्तुओं को हाथ में पकड़ सकते हैं।
घर्षण के कारण ही हम सड़क पर चल पाते हैं। जूते और जमीन के बीच का घर्षण हमें बिना फिसले चलने में मदद करता है। घर्षण के कारण कागज पर पेन से लिखना आसान हो जाता है। टायर और सड़क के बीच घर्षण के कारण ऑटोमोबाइल सुरक्षित रूप से आगे बढ़ सकते हैं। ब्रेक शूज पर घर्षण प्रतिरोधक के कारण ब्रेक लगाए जाते हैं। घर्षण के कारण हम माचिस की तीली जला सकते हैं, कपड़े सिल सकते हैं, गांठ बांध सकते हैं या दीवार पर कील लगा सकते हैं। घर्षण के नुकसान। घर्षण एक दूसरे के साथ रगड़ने वाली सतह को घिसता है, जैसे शिकंजा और गियर और मशीन या जूते के तलवे। मशीन चलाते समय घर्षण पर काबू पाने के लिए अधिक मात्रा में प्रयास करना पड़ता है। इससे ऊर्जा की बर्बादी होती है। घर्षण से ऊष्मा उत्पन्न होती है, जो मशीनों को शारीरिक क्षति पहुंचाती है। द्रव घर्षण यानी फ्लूइड फ्रिक्शन। विज्ञान में गैसों और द्रवों का सामान्य नाम द्रव है। हवा बहुत हल्की और पतली होती है, फिर भी ये अपने में गतिमान वस्तुओं पर घर्षण बल लगाता है। इसी तरह पानी और अन्य तरल पदार्थ घर्षण बल लगाते हैं जब वस्तुएं उनके माध्यम से चलती है।
तरल पदार्थों द्वारा लगाए गए घर्षण बल को ड्रैग कहा जाता है। किसी तरल पदार्थ में किसी वस्तु पर लगाने वाला घर्षण बल तरल के संबंध में उसकी गति पर निर्भर करता है। घर्षण बल वस्तु के आकार और द्रव की प्रकृति पर भी निर्भर करता है। आपने क्या सीखा? घर्षण संपर्क में दो सतहों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करता है। ये दोनों सतहों पर कार्य करता है। घर्षण संपर्क में आने वाली सतह की प्रकृति पर निर्भर करता है। सतहों के एक जोड़े के लिए घर्षण उन सतहों की चिकनाई की स्थिति पर निर्भर करता है। घर्षण इस बात पर निर्भर करता है कि दोनों सतहें एक साथ कितनी जोर से दबती है। स्टैटिक घर्षण तब तक काम करता है जब तक हम किसी वस्तु को विराम अवस्था से ले जाने का प्रयास करते हैं। फिसलने वाला घर्षण या स्लाइडिंग घर्षण तब काम आता है जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु पर फिसलती है। स्लाइडिंग घर्षण स्टैटिक घर्षण से छोटा होता है। घर्षण हमारी कई गतिविधियों के लिए महत्वपूर्ण है। सतह को खुरदरा बनाकर घर्षण को बढ़ाया जा सकता है। जूतों के तलवे और वाहन के टायर घर्षण बढ़ाने के लिए घिसे हुए होते हैं। घर्षण कभी-कभी अवांछनीय होता है। स्नेहक के प्रयोग से घर्षण को कम किया जा सकता है। जब एक पिंड दूसरे पिंड पर लुढ़कता है तो रोलिंग घर्षण काम करता है। लोटनिंग घर्षण फिसलने वाले घर्षण से छोटा होता है। कई मशीनों में बॉल बेयरिंग के प्रयोग से घर्षण कम होता है।
तरल पदार्थों में गतिमान वस्तु को उपयुक्त आकार देकर द्रव घर्षण को कम किया जा सकता है।